खरगोन जिले में वसूली करने गए एक नीजी बेंग युवक को गोली मारक दी गई है IDFC बेंगों की द्वारा दिये गए समू लोन की वसूली करने गए करमी से लूट का प्रयास किया और भी फरार हो गए दो गोली लगी है युवक अमित भावसार को गंबीर हालात में जिला अस्पिताल से इंदोर रेफर किया गया है गटना कोगावताना शेतर के बताए जा रही है और हालात अभी इस्थिर है तो इसलिए इंदोर रेफर किया है अमित पिता अनिल बाइस साल का लड़का है यह शायद वसूली करने वाले हैं बैंक से तो किसी ने गोली मार दी एक्सरे हो गया दो है दो गोलिया है एक शोल्डर पे है और एक लेप साइट चेस्ट में है क्या इस्थिती लग रही है इस्थिर है इंदोर रेफर करा है आगे के लागे डोक्टर विनाय वासकले है